कल आउला नूमी है और आप सबसे निवेदन करूंगा कि आउला नूमी के दिन शाम के समय पर आउले के ब्रक्ष के नीचे घी का दिया लगा कर कनक धारा इस्तरोत का पाठ अवश्य करें नहीं आता हो तो मोबाइल पे उसको सुनें पर एक बार आउला नूमी के दिन आउले के ब्रक्ष के नीचे कनक धारा इस्तरोत का पाठ चाहे संस्कर्त में चाहे हिंदी में करना चाहिए उससे साल भर लक्ष्मी की कमी नहीं आती और आनंद का अनुख्यों को कि करो कारे बहर भगवान संकर्जी से लेंगे उससे पहले ऐसा नहीं है कि केवल दे उठनी एकादशी पर भगवान उठेंगे आज जब आउला नूमी का दिन आया और भगवान नारेण ने सयन करते करते अपनी कर्वट को थोड़ा सा बदला और बदलने के बाद भगवान की अ करा मेरे मन का एक संशय है मैं आपसे कहना चाहूं कि यह हमारे मन का भाव है कि हम भगवान को देव सोनी एकादशी पर सुलाते हैं और देव उठनी पर उठाते हैं पर हमारी शरीमत भागवत कथा करती है शुमाहा पुरान की कथा करती है अग्ही पुरान पदम पुरान नर्वदा पुरान हमको वर्णन करती है एक छण की निंद्रा ब्रह्मा जी तो आई थी और ब्रह्मा जी की जपकी एक छण की लगी थी और हाद से बेद नीचे गिर बेद में नीचे गिरे, हाई गिरिवा ने धारण कर लिए और चारो तरफ पानी पानी हो गया और पूरी प्रत्री पानी में जल में मगन होने लगी जरा विचार करीएगा एक छणकी निंदरा ब्रमा जी को आई और बेप हाथ से चले गए और पानी पानी हो गया और हम कहते हैं कि देव सोनी एका दसी पर देवता सोते हैं और देव उठनी पर उठते हैं अगर चार छे महीने जम के अगर वो सो गिया तो एक बीण दिखेगा भीगणगा ये सोने की तो भगवान की लीला है अगर सही तरीके से दिखा जाए तो मेरा परमात्मा कभी नहीं सोता वो तो हर पल हर घड़ी हर चंड आपके लिए तत पर वेठा रेटा है आपने आवाज लगाई और भागा देव सोनी एका दसी पर भगवान सोए और देव उठनी एका दसी पर भगवान उठ रहे हैं उससे पहले जो आवला नूमी आई इसको अक्छा नूमी कहा जाता है इसको आनंद की नूमी कहा जाता है भंडार भरने वली नूमी कहा जाता है उस दिन दिया गया बरा गया उन समाप्त नहीं होता इसलिए इसको अक्षए नूमी भी कहा जाता है तो लच्ञी जी के मन में भाउधपन हो गया लच्छी ने कहा प्रभू मेरको पूछना आपसे कुछ मेरे मन का संशे मिता जा जिये तो भगवन ने पूछा वो संशे कौन सा क्या संशे है आप मेरा संशे किवल इतना सा है क्या सोने से पहले आपने भगवान शंकर को पूरी स्रश्टी का भार दिया था क्या संकर भगवान पूरी स्रश्टी को सही से चला रहे हैं आपको ग्यात है भगवान विश्णु बोले हाँ कि चला रहे है कि संसे मिटा दो बगवान ने कहा कौन सा संसे कि मुझे थोड़ी सी परिच्छा रहे है अभी तक नरायन भगवान कर्वट लिये थे आज नरायन भगवान सीधे होकर पूछ रहे हैं परिच्छा आपको लेना है हाँ लच्छमी विचार कर लेना लच्छमी तुमारे मन में के संकर भगवान के पती बेद उत्पन हो रहा है शिव जी के प्रती बेद उत्पन हो रहा है मैंने पेन निवेदन पहोन शुर्शा भाईहнов से निवेदन है संकर भगवान पर कभी वेद उत्पन मत करना क्या शिव जी को जल चड़ाने से ऐसा होताया क्या बेलपत्री खाने से इसा होता है, पहले चड़ा कर देखो, खा कर देखो, लाब हो, तब पिचार कर देखो, क्या होता है? आखो हम अपने जीवन में उतारें कि आउला नोमी के दिन, आउले के ब्रक्ष के नीचे कुछ खाने का नियम क्यों है? बोलो, यहां से पहले लोग आउला आउला आउले के पेड़के नीचे पिकिनिक मनाने जाते हैं ते कि नी जाते हैं? आउले के ब्रक्ष के नीचे बेटते की बेटते हैं? क्यों? कोई तुमसे पूछे कल के बच्चे तुमसे प्रश्न कर लेंगे ममी या आउले के ब्रक्षे के नीचे क्यों पूजन करती हो आउले के ब्रक्षे के नीचे क्यों जाती हो आउले के ब्रक्षे के नीचे पिचनिक मनाने क्यों जाना चाहिए आउले के ब्रक्ष के नीचे कुछ क्यों खाना चाहिए आउले के नीचे बेट कर दीप क्यों जलाना चाहिए आज के बच्चे जो विज्ञान का यूँग है इस विज्ञान के युके बच्चों को विज्ञान के साथ जोड़तर बताना पड़ेगा आपको कि आवले के ब्रक्ष की महत्वत्ता क्या है जिस जगा पर आवले का ब्रक्ष होता है उस आवले के नीचे बेपूंठ का निवास भता है कल आवला नूमी है आउले के व्रक्ष की पूजन मेरी माताएं मेरी दीदियां मेरी बेटियां जब करें भाई लोग उसे भी निवेदन है समय निकाल करके वल माताओं के लिए आउले का व्रक्ष नहीं है आपके लिए भी है अगर घर का कोई व्यक्ति नहीं गया होगा तो उसको मस्तक पर घर में ही वो पत्ती लग जाएगी तो बेकुंट का भाव तो उसके पास तक पहुच जाएगा उतना भी पाव पाव ब्रह्मदेव करें आउले के व्रक्ष के नीचे संकर भगवान भोजन कर ले तो बेकुंट के भोजन का फल मिलता है बेकुंट के भोजन का फल हाँ और उटकर शंकर भगवान चले गए थोड़ी देर बाद आपिस लुटकर आ गए बेट गए उच्छा महराणी ने माता लच्मी ने मेरे शंभू मेरे बाबा मेरे भोले ना मेरे प्रभू कहा चले गए थे आप भोजन की ठाली को छोड़ कर तब शिवजी करते हैं कोई चा संत भूके रे गए थे उनको भोजन कराने चला गया था लच्मी जी ने कहा आप स्रष्टी के सही संचालन कर रहे हो मैं जान गई आपको कि आप स्रष्टी के सही संचालन करता हो एक मन की अभिलाशा है अगर आप पूरी कर दे तो अगर पूरी कर दे तो शिवजी ने पूछा क्या मेरा मन है आप अगर ब्रह्म मोरत में सुभा का समय भोजन गरन कर रहे हैं तो शाम का भोजन भी मेरे ही इस बेकुंठ में शिवजन गरन करें शिवजी ने कहा शाम को तो मैं पार्वती के सांद्रमन पर निकलता हूं पर तो पहर के समय पर मैं आपकी यह भोजन करने फिर आउंगा अपकी बार लक्ष्मी जी ने भोजन कर आने बेटने से पहले माता लक्ष्मी ने पांच चीटियों को एक डबी में भरकर बंद कर दिया बुद्ध द्राइवर लेज आरे तो ड़रा वेड गलता है अज के ताइम पर वेड गलता है या मतलब वूबर्स अद वेड़ अटाया यह तुमलों ने फोर उठाया सीधा गाडी दरवाजे पर अम लोग दरवाजे से बान इतल ते ते तो प्रेन और तो कुछ ने ने वर्ण दोगे विटा एवराजे विटा इंको दिंके रखतम दुखी से तो प्रिंफ पका बने लागाँ क्यारे इतने दूब ने भिगली केर तेरा वाप ऐसे दूब में तब तब के सोना बना इतना मियंगा है शबब अड़ीकेख पाई जमा करके तेरे भावा ने संज़ा, लाइफ में गुगा सूटल होना जिए स्ट्र्गल भूत एड है लाइफ में काफी स्ट्रगल है बर वा की सब के लिए लिए अट टूबर है लिए बावा की सब के लिए अटोर है, लेट्स गो प्रेहरा कि आप यह ए प्रभूने को पार्टेयालब। झाल चोज़ इन्हेलकु के उड़ीजे पित्थरा इन्हें फुरा ग्रूट कि आप ग्रप्सार इन्हें को कि आपक पुल्ट आपको। इम्हें वह लुट इप क्यशे प्रप्सक्नली हैं लेर्न फ्रम दोस विद एक्स्पेरिएंस लिंक्टिन लिंक्टिन अज लच्मी आपके हाथ का भोजन करकर मुझे ऐसा लग रहा है कि मेरी माता आपकी माता ख्याती देवी ही मुझे भोजन करा रही है आपको माता के रूप में आज मैंने देखा है जैसे घ्याती देवी को देखा बैसे आपको देखा तब भोजन पेड भरत रचीळी ने जब किया आच्चमन करा लच्षनी जी ने कहा भगवान नारैन आपको पूरी सरश्षनी का भारतत्व दिया है कि पूरी स्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष् रोला कर बोले पर यो लश्मी कौन किता है कि पत्चीती B Down क हैं कहां और लश्मी जी करते हैं अपने भोजन किया? जब भगवान विश्मूने अपनी रस्ष्टी अभार आपको दिया था तो बिना उनको भोजन कराया आपने भोजन कैसे कर दिया देव अधियों महादिव संकर भगवान कहते हैं लच्छमी किसी पर अच्छे लगाने से पहले उंगली उठाने से पहले कि तीन उंगलिया अपनी ओर जाती है कि अपने अंदर जांग कर देखो कि तुम कैसे हो पहले विचार करो फिर उंग लिए लच्छमी जी पहले टबी में जो चीटियां हैं उनसे पूछो उनने भोजन किया कि नहीं किया मैंने तो सुबा से चीटियों को बंद करकर रखा है भोजन कहां से कर लेंगे डबी खोली चीटि के मुख में चावल का छोटा सा भाद भसा हुआ था लच्छमी जी की आँख से चल बहने लगा भोले ना इनके मुख में चावल कहां से आ गया शिवजी में कहा लच्छमी तु जब चीटियों को बंद कर रही थी ना तो तुझे दोश ना लगे इसलिए तुने चीटियों के चरण को धोक लगाया था कि मेरे साथ परिक्षा में तुम शामिल हो जाओ मेरे साथ थोड़ी देर के लिए तुम डबी में बंद हो जाओ माना तुमको कश्ट होगा इसलिए मैं सिर जुका कर तुमको नमर परते हो चमा मांगती हो जब तुझ चमा मांग रही थी तेरे कुंको में जो चाओल खसा था चमा मांगते से मैं डबी में गिर गया था वो चाओल चीटियों ने ग्रहन करा वो चाओल चीटियों ने ग्रहन करा महाराज़ वो चावा जो चीटियों ने ग्रण किया बस चीटियों का भोजन पहले हुआ है लच्छमी की आँख से चल बेह रहा है पर रो रहे है चमा चाथी हूँ मैंने थोड़ा सा गलत सोच लिया विज़ार कर लिया आप चमा करें मुझको संकर भगवान में कहा लच्छमी जी चमा मत मांगो एक काम कर दी क्या बस एक कारेच चाहिए अक्छाय नौमी आउला नौमी के दिन जो आवले के ब्रक्ष के नीचे दीपदान करेगा शाम के समय पर संध्याकाल के अंतरगर तो उसके घर में कभी संपदा की कमी ना हो लच्छमी जी ने कहा प्रग्वाफ की आपकी मिस्विकार करके जितने भी लोग कथा शमन करने और जो लोग नहीं सुन पा रहे हो इस कथा की एक छोटी सी बात जन्मानस तक हो चाहिए कि आउले के ब्रक्ष के नीचे आउला नॉमी के दिन शाम के समय दीप दान अवश करें जिससे आपके जीवन में खुशियां समाही ठोग जीवन में आनत की अनगुटी हो जीवन का सुप्राब आउला नॉमी के उपाएं आउला नॉमी 10 नॉम्बर को आप सब भी आउला के पेड़ के नीचे जाकर आउला नॉमी की पूजा करें प्लीज मेरे चैनल को लाइक करें सेर करें सबस्क्राइब करें